डिस्कस करने वाले हैं glycolysis की प्रोसेस के बारे में। यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो एम्स, पीजीआई, ऑल इंडिया के लेवल पर इसमें क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं। तो glycolysis में किस तरीके के लेवल पर हमें जानना है, इसका क्या बेसिक फैक्ट्स है और ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, उन सारी चीज़ों पर अब हम लोग डिस्कस करेंगे, बात करेंगे glycolysis में। और यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे किस तरीके से यहाँ पर two molecules of pyruvate form होते हैं। इस पूरी प्रोसेस में कितने इरिवर्सिबल स्टेप्स होंगे, कितने यहाँ पर एनर्जी का प्रोडक्शन होगा, उन सारी चीज़ों को हम देखने की कोशिश करेंगे। इसमें हम देखेंगे कैसे एटीपी का फॉर्मेशन होता है, कैसे यहाँ पर एनएडीएच का फॉर्मेशन होता है, एनएडीएच जो प्रोड्यूस हुआ है वह किस तरीके से माइटोकॉन्ड्रिया के भीतर जाएगा और वह एनर्जी के प्रोडक्शन से रिलेटेड होगा, उन सारी चीज़ों को यहाँ पर हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं, देखते हैं यहाँ पर किस तरीके से यह प्रोसेस स्टार्ट हुआ है। आप देखें glycolysis की शुरुआत यहाँ से होती है और glycolysis में मैंने आपको बताया कि दो एटीपी का फॉर्मेशन होता है। आप यहाँ पर देखें दो एटीपी का फॉर्मेशन हुआ, इसके अलावा दो एनएडीएच का भी फॉर्मेशन होता है। ये जो टू एनएडीएच का फॉर्मेशन होता है ये आगे की ओर बढ़ते हुए जाते हैं। ये देखें टू एनएडीएच जो पीछे से आ रहा है ये आगे की ओर बढ़ते हुए जाएगा और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में पार्टिसिपेट करते हुए एनर्जी का प्रोडक्शन करेगा। तो ये कैसे प्रोसेस आगे बढ़ेगी उन सारी चीज़ों के बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। ओवरऑल अगर इस बात को समझने की कोशिश करें तो देख सकते हैं ये प्रोसेस जिसे हम glycolysis कह रहे हैं, ये प्रोसेस कहाँ पर हो रहा है? सेल के साइटोप्लाज्म में हो रहा है। सेल के साइटोप्लाज्म में यह पार्टिसिपेट करता है और यह आगे चल करके लिंक होता है माइटोकॉन्ड्रिया से, माइटोकॉन्ड्रिया के साथ लिंक हो सकता है और अगर ऐसा हुआ तो एरोबिक रिस्पिरेशन के दौरान क्रेब्स साइकिल, क्रेब्स साइकिल के बाद इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के साथ आगे जुड़ा हुआ होगा अगर एरोबिक रेस्पिरेशन चलता रहा तो। अगर ऐसा नहीं हुआ तो क्या होगा? अगर ऐसा नहीं हुआ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर साइड में एक स्पेशल प्रोसेस होती रहती है glycolysis के साथ जो इंटरकनेक्टेड होगी। इसमें आप देख सकते हैं लैक्टेट फर्मेंटेशन की प्रोसेस या फिर अल्कोहल फर्मेंटेशन की प्रोसेस जिसके द्वारा इथेनॉल या लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। तो ये एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग की बात हम पहले से ही जानते रहे हैं glycolysis में, जिसे हम एम्बडेन मेयरहॉफ पाथवे भी कहते हैं, ईएमपी पाथवे भी कहते हैं। इसमें होता क्या है, ग्लूकोज मेटाबोलाइज होता है और लास्ट में टू मॉलिक्यूल्स ऑफ pyruvate बनाता है। इसका आगे भविष्य क्या होगा, यह ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी पर डिपेंड करेगा। pyruvate क्या करेगा यह इसके लेवल पर डिपेंड करेगा कि ऑक्सीजन है या नहीं है, तो यह क्रेब्स साइकिल का हिस्सा बनेगा, नहीं होगा तो साइटोप्लाज्म में ही यह लैक्टिक एसिड या इथेनॉल बनाने के काम में आ जाएगा। ओवरऑल glycolysis कहां पर होता है? लगभग सभी सेल में होता है और साइटोसॉल उसका लोकेशन होता है जहां पर glycolysis होती है। इसका पर्पस क्या है? इसका मेन पर्पस होता है एरोबिक रेस्पिरेशन के इनिशियल स्टेप्स को कंटिन्यू करने के लिए जरूरी है। एरोबिक glycolysis के दौरान आप समझ सकते हैं शुरुआती जो एनर्जी का प्रोडक्शन होता है वो glycolysis के द्वारा ही होता है और अगर पूरी की पूरी प्रोसेस आगे कंटिन्यू रही यानी ईटीएस एस तक अगर मामला गया तो टोटल 9 एटीपी प्रोड्यूस हो सकता है और दो इनिशियली यूटिलाइज होगा, अभी मैं जब आपको बताऊंगा तो ओवरऑल नेट जो प्रोडक्शन यहाँ पर होगा 7 एटीपी का होगा। अगर ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं है तो एनारोबिक glycolysis होगा जिसमें एनएडीएच का कोई रोल नहीं हो पाएगा, एनएडीएच का कोई यूटिलाइजेशन नहीं होगा, तो टोटल 4 एटीपी बनेंगे जिसमें से दो यूटिलाइज हो जाएंगे, तो नेट जो गेन होगा वो 2 एटीपी का होगा। ये बचपन से हम जो पढ़ते आए हैं वही सारी चीज़ें हैं यहाँ पर दी गई। और अब हम देखने की कोशिश करेंगे उस ओवरव्यू को जो glycolysis से जुड़ा हुआ है। आप जानते हैं लगभग सभी ऑर्गन में ये होता है। कौन से ऑर्गेनल में इसका एक्शन होता है तो साइटोप्लाज्म में होता है। आप जानते हैं ग्लूकोज इसमें pyruvate में बदलेगा और आगे की फिट इसका जो भविष्य है वो एरोबिक रेस्पिरेशन में अगर ये कंटिन्यू होगा तो pyruvate एसिटाइल कोएंजाइम ए में बदलेगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो एनारोबिक रेस्पिरेशन के दौरान यह लैक्टेट या लैक्टिक एसिड के रूप में, डेड एंड के रूप में ये समाप्त हो जाएगा। इस शानदार से इमेज के माध्यम से हम समझने की कोशिश करेंगे पूरी की पूरी ग्लाइकोस, अ, glycolysis की प्रोसेस को। आप जानते हैं शुरुआती दौर में क्या होगा, ग्लूकोज से यह प्रोसेस स्टार्ट होगा। इसमें कौन इन्वॉल्व होता है, यहाँ पर देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर दर्शाई गई है। आप यहाँ पर देखिए पहले हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ पर फास्फेट ग्रुप को ऐड ऑन करना पड़ता है। इसके लिए एंजाइम्स पार्टिसिपेट करते हैं। एंजाइम्स का नाम हेक्सोकाइनेज या ग्लूकोकाइनेज होता है। हेक्सोकाइनेज और ग्लूकोकाइनेज के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं उस पर अभी हम थोड़ी देर में आपके साथ डिस्कस करेंगे। अभी आपको समझना है ग्लूकोकाइनेज या हेक्सोकाइनेज से यह प्रोसेस स्टार्ट होती हुई ये ग्लूकोज 6 फास्फेट बनाती है। उसके बाद फास्फो ग्लूकोज आइसोमरेज के द्वारा आप देखें सब कुछ वैसा ही है, फास्फेट ग्रुप पहले जो जुड़ा हुआ है वही रहेगा, लेकिन यहाँ पर आइसोमराइजेशन होता है। आइसोमराइजेशन की वजह से अब ये fructose में बदल जाता है। fructose में बदलने की जरूरत क्या है, इस चीज को समझने के लिए आप देख सकते हैं fructose में कीटो ग्रुप होता है, तो इसके कारण जो सीओ ग्रुप होगा वो बीच में चला जाएगा। आप इस बात को समझ सकते हैं ना, CHO जहां एल्डिहाइड में क्या होता है CHO ग्रुप होता है, वो कीटो में कहां पर बदल जाएगा, आप देख सकते हैं कीटो में इस तरीके से हो जाएगा। तो इस तरीके से होगा क्या फायदा, क्या बेनिफिट क्या मिलेगा इस तरीके से बदलने में? इस तरीके से बदलने में फायदा ये होगा कि आप एक एक साइड में एक एक फास्फेट ग्रुप जब चाहें तब आप लगा सकते हैं, और हमें जरूरत भी है इसी चीज की। आप अगले स्टेप में देखें तो अभी तक क्या था, fructose, ग्लूकोज से fructose बनाया गया, 6 कार्बन को यहाँ दर्शाया गया। उसके बाद क्या हुआ, एक फास्फेट ग्रुप आप यहां पर देख पा रहे हैं, दूसरा फास्फेट ग्रुप आप इस साइड में देख पा रहे हैं। यानी हमने क्या किया, एक और एटीपी का इस्तेमाल करके सफिशिएंट अमाउंट में, यहां पर आप देखें सफिशिएंट अमाउंट में अब फास्फेट ग्रुप लगा दिया, काफी हाईली एनर्जेटिक इसे बना दिया है। तो हमने क्या देखा, शुरुआती दौर में एक फास्फेट, उसके बाद दो फास्फेट लगाए, और यहां तक आने के बाद यह अब काफी एक्साइटेड पार्ट हो चुका होता है। इसके बाद ये अब एनर्जी देने की स्थिति में आ चुका है। अभी तक क्या था, हमने इन्वेस्टमेंट फेज को देख लिया, दो एटीपी लगाए। अभी मैं सारी चीजों को डिटेल में बताऊंगा, अभी एक सिंप्लीफाइड वर्जन में हम यहाँ पर देख रहे हैं। इसके बाद अगला क्या होगा, पे ऑफ। अब चीजें मिलेंगी हमें, वापस मिलेंगी। तो अब क्या होगा, ये जो 6 का पार्ट था ब्रेक हो जाएगा। आप देख सकते हैं थ्री थ्री के पार्ट्स में ये कन्वर्ट होता है, ढाप और जी थ्री पी ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट। अब इसके बाद क्या होगा, दोबारा यहाँ पर फास्फेट ग्रुप की जरूरत पड़ेगी, लेकिन हम फास्फेट ग्रुप अब की बार एटीपी की मदद से नहीं लगाएंगे। यहाँ पर जो नए आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो नए फास्फेट ग्रुप दोबारा लगाए गए हैं, पहले तो केवल एक ही एटीपी था, अब देखिए दोनों में दो दो एटीपी लगाने पड़ रहे हैं, लेकिन ये एटीपी की मदद से नहीं लगाया जाएगा, यह सिंपल फास्फेट ग्रुप जोड़ा गया है, इसलिए यहाँ एनर्जी नहीं लगाई गई है। इसके बाद अब अगले स्टेप में आप देख रहे हैं दोबारा से यह सिंगल फास्फेट ग्रुप में बदल जा रहा है, मीन्स इसके साथ जो अटैच फास्फेट ग्रुप है वो सिंगल ही रह जा रहा है। ऐसा कैसे पॉसिबल है? ऐसा इसलिए पॉसिबल है क्योंकि इसने एक एटीपी को अब रिलीज कर दिया है। तो यहाँ पर देखिए अब केवल एक ही एक एटीपी इनके पास बचा हुआ है। फिर ये क्या करते हैं, अपने फॉर्म को बदलने की कोशिश करते हैं। देखिए थ्री फास्फोग्लिसरेट से टू फास्फोग्लिसरेट में बदलते हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं? ताकि फिर से एक बार इस रूप में आने की कोशिश कर रहे हैं कि ये अपनी एटीपी को दोबारा रिलीज, इस फास्फेट को एटीपी के रूप में रिलीज कर सकें। तो अपने फॉर्म को इन्होंने बदला और फास्फोइनॉल pyruvate के रूप में जब ये बदल चुके होते हैं तो उसके बाद ये अपने फास्फेट ग्रुप जो जुड़े हुए हैं इसको भी हाई एनर्जी बॉन्ड्स के रूप में रिलीज कर देते हैं। तो सवाल यह है कि हमें कैसे इसको याद करना है। इतनी चीज़ें मैंने आपको एक समराइज करके यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करने की हमने कोशिश किया है। देखते हैं इसमें क्या हुआ है, कौन-कौन से स्टेप्स लिए गए हैं। तो आप मॉलिक्यूल के स्ट्रक्चर के बेसिस पर देखें तो ग्लूकोज से क्या हुआ, ग्लूकोज ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में बदला और यहाँ पर देख सकते हैं एक फास्फेट ग्रुप लगाया गया, जाहिर सी बात है एटीपी की मदद ली गई होगी। एंजाइम्स को अभी याद ना करें, अभी मैं वन बाई वन सारे एंजाइम्स याद कराऊंगा, स्टेप्स भी याद कराने की कोशिश करूंगा। फिर मैंने आपको बताया ग्लूकोज सिक्स फास्फेट को fructose सिक्स फास्फेट में इसलिए बदला गया क्योंकि ग्लूकोज में अल्डिहाइड ग्रुप होता है जिसके दोनों ही साइड पर, एक साइड पर इस तरीके से वैलेंसी होती है कि इस पर आप फास्फेट ग्रुप जोड़ नहीं सकते हैं, इसीलिए इसको कीटो ग्रुप में बदला गया, इसीलिए इसको fructose में बदला गया ताकि इसके दोनों एंड्स पर एक एक फास्फेट ग्रुप जोड़ने में आसानी हो जाए। और यही बात जारी रखते हुए यहाँ पर क्या किया गया, ग्लूकोज, ग्लूकोज ने क्या किया आप देख सकते हैं, ग्लूकोज ने ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में बदला, फिर fructose सिक्स फास्फेट में बदला, fructose सिक्स फास्फेट में बदलते ही अब इसके दोनों ही एंड्स पर आप लगा सकते हैं फास्फेट ग्रुप को। देखिए लगा दिया गया, यानी एक और एटीपी की एनर्जी का इस्तेमाल किया गया है। और इसके बाद fructose वन सिक्स बाई फास्फेट बन गया। इसके बाद यह इतना एनर्जेटिक मॉलिक्यूल होता है कि अब ये ब्रेक हो सकता है। आप देखें जब ये टूटता है तो dihydroxyacetone phosphate और ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट के रूप में बदलता है। ये दोनों ही एक दूसरे के आइसोमर्स हैं और इनमें एक खास बात आप देख रहे हैं, एक एक को एक एक फास्फेट ग्रुप यहाँ से जो था वो मिल गया है। अब ये एक बार और अपने साथ फास्फेट ग्रुप लगाना चाहते हैं ताकि देखिए जब चार फास्फेट लग जाएगा तभी तो हमें चार एटीपी का फायदा होता है। टोटल हमें कितने एटीपी मिलते हैं glycolysis में? टोटल फोर एटीपी मिलते हैं। तो शुरुआती तो दो एटीपी जो लगाए थे वो यहीं से मिला हुआ है, बाकी दो इनऑर्गेनिक फास्फेट ग्रुप जोड़े गए हैं। इनऑर्गेनिक फास्फेट से इनऑर्गेनिक फास्फेट से यहाँ पर फास्फेट ग्रुप लगाया जाता है। और अगले ही स्टेप में जहाँ पर देखिए ये एटीपी वाला फास्फेट ग्रुप नहीं है, जो लगाया गया था उसे रिलीज कर दिया जाता है। यहाँ पर पहली बार एटीपी निकलती है और दो फास्फेट ग्रुप अभी ओरिजिनल रहेंगे, ये अभी भी अपना फॉर्म बदलता रहेगा, लगातार बदलने की कोशिश करेगा। आप देखें तो यह थ्री पोजीशन से अब सेकंड पोजीशन पर आ जाएगा, फिर से ये टर्मिनल पोजीशन पर जाएगा। टर्मिनल पोजीशन पर चलने के बाद अब ये इस लायक होगा कि इस फास्फेट ग्रुप को भी रिलीज कर दे और अल्टीमेटली आपको pyruvate मिल जाता है। इस तरीके से इसकी प्रोसेस प्रोग्रेस करती है। चलते हैं सबसे पहले स्टेप के लेवल पर डिस्कस करते हैं। मैंने आपको बताया कि पहले स्टेप में हम करते क्या हैं, यहाँ पर एक फास्फेट ग्रुप को जोड़ने की कोशिश करेंगे जिसके लिए एटीपी की एनर्जी लगानी पड़ती है। इस एनर्जी के मिलते ही यहाँ पर देख सकते हैं फास्फेट ग्रुप आकर के जुड़ जाता है। तो जहाँ पर मैंने एरो बताया वहाँ पर देखिए एक फास्फेट ग्रुप आकर के जुड़ गया। इस प्रोसेस के लिए कौन मदद करेगा उसको देख लेते हैं। यहाँ पर हेल्प करते हैं हेक्सोकाइनेज। कौन मदद करेगा? हेक्सोकाइनेज मदद करेगा या फिर ग्लूकोकाइनेज मदद करते हैं। ये दो अलग-अलग एंजाइम्स, दो अलग-अलग नाम एक ही स्टेप के लिए, ऐसा क्यों? इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस क्या हैं, इस पर बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हेक्सोकाइनेज और ग्लूकोकाइनेज के लेवल पर अभी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। अल्टीमेटली हुआ क्या? अल्टीमेटली हुआ ये कि चाहे हेक्सोकाइनेज काम करें चाहे ग्लूकोकाइनेज काम करें, ये एटीपी के एक फास्फेट ग्रुप को जोड़ेंगे, इस लोकेशन पर जुड़ते ही ग्लूकोज, ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में बदल जाता है। ये इसका अल्टीमेट रिजल्ट होगा। ये बनने वाली ग्लूकोज सिक्स फास्फेट काफ़ी इफेक्टिव प्रोडक्ट होता है। ये पहला स्टेप है जो फास्फोराइलेशन से रिलेटेड है। इसमें ग्लूकोज हेक्सोकाइनेज या ग्लूकोकाइनेज एंजाइम की मदद से एटीपी को इस्तेमाल करके मैग्नीशियम आयन के प्रेजेंस में ग्लूकोज सिक्स फास्फेट बनाता है, जो ग्लाइको, ग्लाइकोजन के सिंथेसिस में या एचएमपी पाथवे में या फिर यूरोनिक एसिड पाथवे में या glycolysis के पाथवे में पार्टिसिपेट कर सकता है। यानी ये अभी भी कमिटेड स्टेप नहीं है, तो इसलिए पूछा गया है क्या यह कमिटेड स्टेप है? बिल्कुल नहीं है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है यह कमिटेड स्टेप नहीं है। क्यों? क्योंकि इससे आप कुछ भी बना सकते हैं। यह कमिटमेंट अभी glycolysis का नहीं है। अब आगे बढ़ते हुए हमें यहाँ पर यह भी देखना होगा कि कौन सा स्टेप कहाँ पर जा रहा है। तो हम यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे, ऊपर से एक बार फिर से बढ़ने की कोशिश करेंगे। देखिए ग्लूकोज, ग्लूकोज ने क्या किया? ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में बदला। ठीक बात है। एक बार और इसे हम जूम करेंगे और बेहतर तरीके से देखने की कोशिश करेंगे। देखिए ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में बदला, ये पहला स्टेप है जो इरिवर्सिबल है। इसके बाद अगला स्टेप जिसमें आइसोमेराइजेशन होता है, इस प्रोसेस में यह fructose सिक्स फास्फेट में बदलता है, यह रिवर्सिबल स्टेप है। इसके बाद अगला जो स्टेप होगा fructose सिक्स फास्फेट से fructose वन सिक्स बाईफॉस्फेट, जिसको कहते हैं बिस फॉस्फेट कहते हैं, यह कमिटेड स्टेप होता है। अगर इस स्टेप को क्रॉस कर ले गया तो glycolysis होना ही होना है। इसीलिए पूछा जाता है कौन सा कमिटेड स्टेप होता है। यह fructose सिक्स फास्फेट से fructose one six bis phosphate के बनने की जो स्टेप होती है यह कमिटेड स्टेप होता है। पहले स्टेप की खास बात यह है कि यहाँ पर दो एंजाइम्स जिस पर बार-बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दूसरी बात यह होगी कि यह पहला स्टेप ऐसा है जो कई सारे लेवल पर प्रोडक्ट को फॉर्म कर सकता है, जिसके कारण हम यह कह सकते हैं कि यह कमिटेड स्टेप या कमिटमेंट वाला स्टेप नहीं है। एक अच्छी बात यह है कि यह ग्लूको glycolysis में तीन जो इरिवर्सिबल स्टेप्स हैं उसमें से एक स्टेप है और सारे काइनेजेस वाले स्टेप्स होते हैं जो इरिवर्सिबल होते हैं। इरिवर्सिबल स्टेप्स के लेवल पर पीजीआई में बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पहला इरिवर्सिबल स्टेप हमने देख लिया, हेक्सोकाइनेज या ग्लूकोकाइनेज। अब यहां पर हुआ क्या, एक बात समझना है कि ग्लूकोज सिक्स फास्फेट की सिंथेसिस हुई। एक बार क्वेश्चन यह भी पीजीआई में पूछा गया था कि ग्लाइकोजन अगर glycolysis में एंटर करता है तो क्या वो ग्लूकोज के लेवल पर एंटर करता है? नहीं, वह ग्लूकोज सिक्स फास्फेट के लेवल पर एंटर करेगा। अगर ग्लाइकोजन को glycolysis में एंटर कर रहा हो तो वो ग्लूकोज सिक्स फास्फेट के लेवल पर एंटर करेगा, ग्लूकोज से एंटर नहीं करेगा। इसलिए एक एटीपी की कम आवश्यकता पड़ेगी। इसीलिए जो glycolysis में कंजम्पशन दो एटीपी का होता है उसमें से एक ही एटीपी का कंजम्पशन होगा और इसलिए चार एटीपी जो बनते हैं उनमें से एक ही कंज्यूम होगा। थ्री एटीपी ग्लाइकोजन के द्वारा अगर glycolysis होती है तो उसमें थ्री एटीपी का प्रोडक्शन होगा। बात समझ पा रहे हैं आप? इस चीज़ को ध्यान में रखना है। हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं, उन सारी चीज़ों को समराइज करने की कोशिश कर सकते हैं कैसे glycolysis की प्रोसेस होती है। तो कार्बोहाइड्रेट का पहला स्टेप हमने क्या देखा, ग्लूकोज सिक्स फास्फेट बना। ग्लूकोज सिक्स फास्फेट आगे चल करके क्या करेगा, पायरुविक एसिड में बदलता है। इस तरीके से स्टेप्स को आगे बढ़ते हुए हम देख रहे हैं, जिसमें कार्बोहाइड्रेट चाहे वो fructose हो, ग्लूकोज हो, galactose हो, कोई भी हो, ये आगे बढ़ते हुए ग्लूकोज सिक्स फास्फेट वाले स्टेप से आगे बढ़ते हुए पायरुविक एसिड फॉर्म करेगा। इस तरीके का स्टेप यहाँ पर हम देख रहे हैं। अब मैंने आपको बताया कि अगर ग्लाइकोजन के लेवल पर देखें इस स्टेप्स को होते हुए, तो ग्लाइकोजन जब कभी भी स्टार्ट होता है तो अगर ये ग्लाइकोजन अपने लिसिस करेगा, ग्लाइकोजिनोलिसिस, ग्लाइकोजन का लिसिस अगर होगा तो यह एक स्टेप पर आते ही ये क्या बना लेगा, यह आते ही बना लेता है ग्लूकोज सिक्स फास्फेट और यह डायरेक्ट glycolysis में इन्वॉल्व हो सकता है। इसलिए यहाँ पर जो कंजम्पशन एक एटीपी का कम होगा, ये चीज़ आप देख सकते हैं। उल्टा आप यह भी कह सकते हैं, यहीं पर देख सकते हैं ग्लाइकोजेनेसिस के प्रोसेस में ग्लूकोज से जब ग्लाइकोजेनेसिस होती है तो उस समय भी ग्लूकोज सिक्स फास्फेट से यह प्रोसेस आगे बढ़ती है। तो काफ़ी हद तक हम देख पा रहे हैं यहाँ पर किस तरीके से इनमें कार्बोहाइड्रेट के जो metabolism की समरी है समझी जा सकती है। पहले स्टेप में जिस एंजाइम का इस्तेमाल होता है वो हेक्सोकाइनेज या ग्लूकोकाइनेज होता है। तो अब सवाल ये उठता है हेक्सोकाइनेज और ग्लूकोकाइनेज के बीच में डिफरेंसेस क्या होते हैं, उसको देख लेते हैं। अब समझने की कोशिश करेंगे ग्लूकोकाइनेज और हेक्सोकाइनेज के डिफरेंसेस को, जो कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है। तो ग्लूकोकाइनेज कहाँ पर होगा और हेक्सोकाइनेज कहाँ पर होगा। एक आगे बढ़ने से पहले आपको ध्यान में रखना होगा, हेक्सोकाइनेज जो होते हैं वो सभी टिश्यूज में, सभी सेल्स में फंक्शन करते हैं, जबकि ग्लूकोकाइनेज लीवर और पैंक्रियाटिक बीटा सेल्स में ही काम करता है। क्यों काम करता है यहीं पर, उस बारे में देखना होगा। एक्चुअल में अभी मैंने आपको बताया कि ग्लाइकोजन के बनाने की प्रोसेस भी यहीं पर होती है। अगर फेड स्टेट हो, काफ़ी सारा पेट भरा हुआ हो, तो आप समझ सकते हैं कि इसमें जब ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा होती है तो ग्लाइकोजन की सिंथेसिस करने के लिए या ट्राई एसाइल glycerol को बनाने के लिए किससे बनता है ये अभी मैंने आपको दिखाया है, ग्लूकोज सिक्स फास्फेट से ही ग्लाइकोजन की सिंथेसिस होती है। तो इस प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए जिस एंजाइम की जरूरत होती है वो होती है, वो होता है ग्लूकोकाइनेज। जाहिर सी बात है आमतौर पर काम नहीं करता। जब आप खाना खा लेते हैं दो घंटे के बाद यह एंजाइम एक्टिव होगा, क्या करेगा, ग्लूकोज जो भी बढ़े हुए रहते हैं उनको कन्वर्ट करता है ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में, ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में बदल करके उनसे ग्लाइकोजन बनाने की कोशिश करता है। जबकि जब हमें भूख लगा होता है, जब हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है, तो उस समय ग्लूकोज, fructose या galactose की मदद से glycolysis करा करके आप समझ सकते हैं एटीपी के प्रोडक्शन के लिए ग्लूकोज सिक्स फास्फेट को बनाया जाता है। तो यह प्रोडक्शन क्यों हो रहा है, इसका फिजियोलॉजिकल फंक्शन क्या है? इसका हेक्सोकाइनेज का जो फिजियोलॉजिकल फंक्शन है वो है एटीपी का प्रोडक्शन। बाकी सारे क्वेश्चन का आंसर हम खुद ही दे सकते हैं अगर हमारा फंडामेंटल्स क्लियर हैं तो हम देख सकते हैं इंसुलिन की मदद से कौन फंक्शन करेगा। तो आप समझ सकते हैं जहां ग्लाइकोजन बनाना होगा वो इंसुलिन की मदद से काम करेगा। जाहिर सी बात है ग्लूकोकाइनेज के लिए बात कह सकते हैं। वहीं एक बात यह भी याद रखना है कि जहां लेटर ज़्यादा इस्तेमाल हो रहे हैं वहां कमाई भी ज़्यादा होगी। इस तरीके का कोड बनाने के पीछे मकसद ये है कि आप देखें ग्लूकोकाइनेज के लिए आप देख सकते हैं ग्लूकोकाइनेज और ग्लाइकोजन आप देख सकते हैं दोनों जी जी से स्टार्ट होते हैं। हेक्सोकाइनेज जी से स्टार्ट नहीं हो रहा, तो ग्लूकोकाइनेज क्या करेगा, ग्लाइकोजन बना रहा है। ग्लाइकोजन बना रहा है यानी ये कमाई वाला काम कर रहा है। कमाई वाला काम कर रहा है का मतलब क्या, इसका केएम हाई होगा, इसका केएम की वैल्यू हाई होती है। इस चीज़ को याद करने के लिए आप याद कर सकते हैं ग्लूकोकाइनेज ग्लाइकोजन बनाने में मदद करता है, इसलिए इसकी कमाई ज़्यादा होती है। तो चलते हैं देखते हैं हेक्सोकाइनेज और ग्लूकोकाइनेज के बीच के डिफरेंसेस को और ये कहाँ पर फंक्शन करते हैं उसको समझने की कोशिश करेंगे। हेक्सोकाइनेज, ग्लूकोकाइनेज आपको पता है सारे टिश्यूज में, सारे सेल्स में काम करता है। कुछ एक्सेप्शन अगर है तो लीवर में इसका फंक्शन कम देखा गया है। यह बेसिकली हाउस कीपिंग एंजाइम्स है। जबकि आप ग्लूकोकाइनेज की बात करेंगे तो वो liver, beta cells of pancreas में काम करता है। मकसद क्या है ग्लूकोकाइनेज का? ग्लाइकोजन बनाना है, इसलिए वह कुछ ही समय पर काम करेगा, इंड्यूस किए जाने पर काम करेगा। तो इंडक्शन की ज़रूरत हेक्सोकाइनेज को नहीं होगी, वो हमेशा काम करते हैं, जब भी एनर्जी की बनाने की ज़रूरत होगी हेक्सोकाइनेज एक्टिव रहेगा। जबकि ग्लूकोकाइनेज इंड्यूसिबल होता है, किसके द्वारा होगा? इंसुलिन के द्वारा होगा। अब एक सवाल यह भी कि क्या ये इनहिबिट होते हैं? इनहिबिट होते हैं तो ध्यान रखना है कि ये प्रोडक्ट इनहिबिशन का शिकार होते हैं हेक्सोकाइनेज, जबकि ग्लूकोकाइनेज प्रोडक्ट इनहिबिशन का शिकार नहीं होंगे। तो यहाँ पर हमें समझना होगा इनहिबिशन जो होता है वो हेक्सोकाइनेज के लेवल पर ग्लूकोज सिक्स फास्फेट की वजह से होता है, जबकि यहाँ पर कोई इस तरीके का इनहिबिशन नहीं होगा। अभी मैंने आपको बताया था कि ग्लूकोज सिक्स फास्फेट, यह जो ग्लूकोज सिक्स फास्फेट है यह रॉ मटेरियल है किसके लिए? ग्लाइकोजेनेसिस के लिए, ग्लूकोज को बनाने के लिए। तो जाहिर सी बात है ग्लूकोज सिक्स फास्फेट का बढ़ा हुआ लेवल प्रमोट किया जाएगा ग्लाइकोजन बनाने के लिए अगर फेड स्टेट है तो। तो यह प्रोसेस चलेगा, इसमें इनहिबिटरी फंक्शन आप नहीं सोच सकते, ये तो आगे बढ़ने वाली प्रोसेस है। इसलिए हमने कहा ग्लूकोज सिक्स फास्फेट से यह इनहिबिट नहीं होता है। कौन? ग्लूकोकाइनेज की एंजाइम्स की यह एक्टिविटीज इनहिबिट नहीं होगी। जबकि आप इसके अपोजिट देखें तो यहाँ पर होता क्या है, ग्लूकोज से जब ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फास्फेट बनाया जाता है तो यहाँ पर प्रोडक्ट इनहिबिशन देखने को मिलता है। तो बहुत ज़्यादा एनर्जी की मीन्स फाइनल ट्यूनिंग के लिए नेचर ने कुछ इस तरीके की व्यवस्था बनाई कि नेचर ने क्या किया कि जो प्रोडक्ट इनहिबिशन होना चाहिए, क्योंकि यह स्टेप ऐसा है कि इसमें एनर्जी का प्रोडक्शन होना है तो वो काफ़ी कंट्रोल्ड वे में होना चाहिए, इसीलिए यह ग्लूकोज सिक्स फास्फेट जब बनता है glycolysis के दौरान ग्लूकोज से, तो वो हेक्सोकाइनेज को इनहिबिट करता है। यह एक बेसिक नेचुरल फैक्ट है। ग्लूकोज सिक्स फास्फेट इनहिबिट किया जाता है किसमें? हेक्सोकाइनेज में, क्योंकि फाइन ट्यूनिंग बनी रहे। जबकि यहाँ पर तो ग्लूकोकाइनेज वाले मामले में ग्लाइकोजन बनाना है तो इनहिबिट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं होगी। तो एलोस्टेरिक रेगुलेशन का यह मामला है जिसमें सबस्ट्रेट ने सबस्ट्रेट से जो प्रोडक्ट बना वह अपने जो एंजाइम्स हैं उसको इनहिबिट कर रहा है, यानी ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फास्फेट जो बना उसने एंजाइम हेक्सोकाइनेज को इनहिबिट किया। इस तरीके की प्रोसेस ग्लूकोकाइनेज के मामले में नहीं देखने को मिलता है। इसके अलावा एफिनिटी की बात करें, एफिनिटी अगर हाई होती है तो केएम की वैल्यू कम होती है, जबकि अगर एफिनिटी कम होगी तो क्या होता है, केएम की वैल्यू ज़्यादा होती है। ये बात आप जानते हैं। और मैंने आपको बताया हाई केएम, हाई कमाई कहाँ पर हो रही है, ग्लूकोकाइनेज के साथ। ये टर्म आपको पता होना चाहिए। बाकी एक फंडामेंटल जो फैक्ट्स है वो यही है कि हेक्सोकाइनेज तब कब काम करते हैं, जब एनर्जी की ज़रूरत होती है। ब्लड ग्लूकोज 100 mg परसेंट से कम हो जाते हैं तो आप जानते हैं हमें ज़रूरत है एनर्जी की, लगातार कोशिश हम glycolysis से ही करते हैं। तो जब कभी भी हमारे सेल में एनर्जी की ज़रूरत होगी, अगर एक ऑप्शन के रूप में पूछा गया था कि अगर 100 mg परसेंट से कम हो जाए ग्लूकोज, या इवन जब कभी भी इससे ज़्यादा भी रहे लेकिन एनर्जी की ज़रूरत है, ये तो एक क्वेश्चन बनाया गया था कि 100 mg परसेंट से कम अगर हो जाए तो उसमें कौन एंजाइम एक्टिव होगा, ग्लूकोकाइनेज या हेक्सोकाइनेज। तो आप जानते हैं हेक्सोकाइनेज एक्टिव रहेगा। इससे ज़्यादा होने पर भी अगर एनर्जी की ज़रूरत है, एनर्जी प्रोडक्शन की ज़रूरत है, तो भी हेक्सोकाइनेज ही उस समय एक्टिव होगा। जबकि यह ग्लूकोकाइनेज तभी एक्टिव होता है जब सिंथेसिस की प्रोसेस हो, पोस्ट प्रॉन्डियल रेगुलेशन हमें ब्लड ग्लूकोज का करना हो, इसे ग्लाइकोजन में बदलना हो, तभी ये काम करते हैं। तो इस तरीके से हमने दोनों एंजाइम्स के बीच का डिफरेंस समझा, इस पर कई लेवल पर क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं। अब तक हम लोगों ने कितने स्टेप्स कवर किए? ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फास्फेट तक हम जा चुके हैं। यहाँ पर दो एंजाइम्स जिसके बारे में हम लोगों ने स्टडी किया, उस पर हम लोगों ने बात किया, एक हेक्सोकाइनेज, दूसरा ग्लूकोकाइनेज। दोनों के बीच के डिफरेंसेस पर भी चर्चा हो चुकी है। अगले स्टेप पर चलें और आगे के स्टेप्स पर बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, यह पहला स्टेप क्या था? इरिवर्सिबल था। काइनेज जहां कहीं भी इस्तेमाल होते हैं यह इरिवर्सिबल स्टेप ही होते हैं। अगले स्टेप की ओर बढ़ते हैं। अगले स्टेप में आइसोमराइजेशन होता है ग्लूकोज से fructose six phosphate, glucose six phosphate fructose six phosphate में बदलता है। यह स्टेप जो सेकंड स्टेप है, यह आप देख सकते हैं, यह रिवर्सिबल स्टेप है। अगला स्टेप जो थर्ड स्टेप है उसके लेवल पर हम लोग चलेंगे। यहाँ पर इरिवर्सिबल स्टेप होगा और यह कमिटेड स्टेप होगा, जिसमें क्या फॉर्म होता है, जिसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा वो होगा fructose वन सिक्स बाई फास्फेट या बिस फास्फेट। इसके बारे में देखें तो यहाँ पर जो एंजाइम इन्वॉल्व होगा उसका बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंस है। यहाँ पर फास्फोफ्रक्टोकाइनेज यह बहुत ही इंपॉर्टेंट एंजाइम है, फास्फोफ्रक्टोकाइनेज वन। यहीं पर हम फास्फोफ्रक्टोकाइनेज टू के बारे में पढ़ेंगे और उसका क्या लेना देना होगा उसके बारे में देखें। हमने देखा जो भी स्टेप वहां पर देखा कि अभी तक क्या हुआ, एटीपी का जो दोनों लगाए जाने वाले जो स्टेप्स थे वो यहाँ पर खत्म हो चुके हैं। एटीपी दो जगह पर लगाई जा चुकी है और अब ये हाई एनर्जी वाला, यानी आप कह सकते हैं कि एटीपी इधर लग गया, एक एटीपी इधर लग गया, बहुत ही एनर्जेटिक एक कंपाउंड बना हुआ है जो आगे चल करके ब्रेक होगा, टूटेगा। हम इस स्टेप तक पहुंच चुके हैं और इसमें हमने क्या देखा, ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फास्फेट बनते हुए, फिर fructose सिक्स फास्फेट बनते हुए, फिर fructose one six by phosphate बनते हुए। हम यहाँ पर इस लेवल पर जहां पर मैंने अभी आपको दिखाया है, यह पहला और तीसरा स्टेप क्या बताया मैंने, यह रिवर्स इरिवर्सिबल स्टेप है, जबकि सेकंड स्टेप जो था वह कैसा था, वह रिवर्सिबल था। यहाँ पर किस एंजाइम की मदद हम ले रहे हैं, सेकंड इरिवर्सिबल स्टेप में फास्फोफ्रक्टोकाइनेज की मदद ले रहा है। यह कमिटेड स्टेप है, यह रेट लिमिटिंग एंजाइम होता है जो फास्फोफ्रक्टोकाइनेज है, यह रेट लिमिटिंग एंजाइम्स होता है और इसीलिए फास्फोफ्रक्टोकाइनेज के लिए कहा जाता है, कुछ स्टेटमेंट दिए जाते हैं कि यह मेजर रेगुलेटरी एंजाइम है जो glycolysis को प्रभावित करता है और यह एलोस्टेरिक और हार्मोनल दोनों ही लेवल पर कंट्रोल में होता है। तो सवाल एक पूछा जाता है, रेट लिमिटिंग एंजाइम कौन सा है, कमिटेड स्टेप कौन सा है, मेजर रेगुलेटरी एंजाइम glycolysis का कौन है? इन सभी का आंसर एक ही होगा, फास्फोफ्रक्टोकाइनेज। अब देखते हैं एलोस्टेरिक कंट्रोल फास्फोफ्रक्टोकाइनेज वन का, वन ये बात याद रखना है, फास्फोफ्रक्टोकाइनेज वन इसका एलोस्टेरिक जो कंट्रोल है उसमें इसको स्टिमुलेट करने वाला, स्टिमुलेटरी इफेक्ट कौन रखता है, इस पर फास्फोफ्रक्टोकाइनेज पर स्टिमुलेटरी इफेक्ट एएमपी का होता है। इसके अलावा fructose टू सिक्स बिस फास्फेट का होता है। तो अभी तक जो हम पढ़ रहे हैं, अगर आप इस नाम में देखें तो बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो टर्म अभी हमने लिया, अभी जो देख रहे हैं आप, ये जो मैं दोबारा एक बार फिर से बना करके समझाने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर देखिए, ये जो यहाँ देख रहे हैं fructose वन सिक्स बिस फास्फेट, ये वन सिक्स बिस फास्फेट है, जबकि मैंने अभी आपको बताया स्टिमुलेटरी इफेक्ट्स जो फास्फोफ्रक्टोकाइनेज पर जो स्टिमुलेटरी इफेक्ट रखते हैं, पी एफ के वन पर जो स्टिमुलेटरी इफेक्ट्स रखने वाले फैक्टर्स हैं, उसमें एक नाम अभी मैंने आपके सामने सुझाया, वो नाम क्या है, उस नाम को याद रखना है, वो नाम है fructose one six, one six नहीं है वो, वो टू सिक्स है, तो इस चीज़ को याद रखना है। टू सिक्स बिस फास्फेट वो इसको स्टिमुलेट करने का काम करता है। तो ये अभी हम पढ़ रहे हैं वन के बारे में, ये अचानक से टू सिक्स बिस फास्फेट कहाँ से आ गया, अभी हम इसके बारे में देखेंगे। क्वेश्चन इस बात पर भी पूछा गया है। तो इसलिए fructose टू सिक्स बिस फास्फेट इसको एलोस्टेरिक स्टिमुलेटर है, जबकि एलोस्टेरिक इनहिबिटर पी एफ के वन का एटीपी जब हाई एनर्जी होगी तो आप समझ सकते हैं आगे के स्टेप को बढ़ाने की कोई कोशिश नहीं की जाएगी। इसी तरीके से आप जानते हैं सिट्रिक एसिड साइकिल अगर आगे अच्छे से चल रहा है तो पीछे के स्टेप को रोकने की जरूरत होगी, इसलिए इसको इनहिबिट कर दिया जाएगा। इसलिए कहा जाता है सिट्रेट या एच प्लस आयन की कंसंट्रेशन क्या करती हैं, इनहिबिट करती हैं पीएफके को। आप समझ पा रहे हैं, जब ज़्यादा एनर्जी होगा, सिट्रिक एसिड ज़्यादा होगा या फिर एच आयन ज़्यादा होगा, सिट्रिक एसिड एच आयन, आप समझ सकते हैं एसिड एच आयन, तो क्लियरली आप समझ सकते हैं कि ये उस समय इनहिबिट किया जाएगा। अब देखते हैं fructose सिक्स फास्फेट से पहले और छठे पोजीशन दोनों पर ही जो बाई फास्फेट जोड़ा गया, इस प्रोसेस में हुआ क्या, एटीपी इस्तेमाल हुई है और इसके लिए कौन सा एंजाइम काम किया, पीएफके वन इस एंजाइम का इस्तेमाल हुआ है। यह काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप है और इसीलिए इस एंजाइम इस एंजाइम का नाम हमें याद रखना ज़रूरी है। फास्फोफ्रक्टोकाइनेज एंजाइम का नाम याद रखना हमारे लिए ज़रूरी है। fructose सिक्स फास्फेट से fructose वन सिक्स पहले और छठे पोजीशन पर दो फास्फेट ग्रुप जुड़ गए। यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप जिसको हम समझ सकते हैं उसको देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखिए, हमें देखना है एलोस्टेरिक किस तरीके से यहाँ पर रेगुलेशन हो सकता है। तो ग्लूकोज को glycolysis में आगे जाने के लिए ग्लूकागॉन मदद करता है। हार्मोनल रेगुलेशन के स्टेप को आप समझ सकते हैं। ग्लूकोज को glycolysis में जाने के लिए कौन मदद करता है, ग्लूकागॉन। कैसे ये मदद करता है उस स्टेप को समझने की कोशिश करते हैं। ग्लूकागॉन क्या करता है, ग्लूकागॉन बनाता है प्रोटीन काइनेज ए और ये प्रोटीन काइनेज ए फास्फोफ्रक्टोकाइनेज टू को एक्टिव करता है। तो होता क्या है, यहां पर देखते हैं। ग्लूकोज ग्लूकागॉन को एक्टिव किया जिसके कारण प्रोटीन काइनेज ए बना। प्रोटीन काइनेज ए क्या कर रहा है, फास्फोफ्रक्टोकाइनेज टू को एक्टिव करता है। यहां तक आप देख लीजिए, फिर आगे का स्टेप देखते हैं। यहां देखिए, ग्लूकोज से क्या हुआ, ग्लूकोज सिक्स फास्फेट बना, ग्लूकोज सिक्स फास्फेट से fructose सिक्स फास्फेट बना, fructose सिक्स फास्फेट से पी एफ के वन के द्वारा fructose वन सिक्स बाईफॉस्फेट बनता है। इतना हमने देखा। एक साइड वाइज स्टेप भी देखें, fructose सिक्स फास्फेट से कई बार ऐसा होता है पी एफ के टू के द्वारा, fructose सिक्स फास्फेट से कई बार पी एफ के टू के द्वारा, आप देखिए यहीं पे पी एफ के वन होगा तो फर्स्ट पोजीशन पर क्या करता है, फर्स्ट पोजीशन पर फास्फेट ग्रुप को लगाता है, पी एफ के वन रहा। पी एफ के टू रहेगा तो सेकंड पोजीशन पर फास्फेट ग्रुप लगाता है। कहां पर लगाएगा, सेकंड पोजीशन पर। अब ये जो पी एफ के टू के द्वारा जो सेकंड पोजीशन पर लगता है ये वापस एक्टिवेट कर देता है। ये देखिए fructose टू सिक्स बाईफॉस्फेट क्या करता है, वापस पी एफ के वन को एक्टिवेट कर देता है। तो इस तरीके से एक बार इस इनडायरेक्ट पाथवे के द्वारा भी इसको एक्टिव किया जाता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं इस पूरी प्रोसेस में कौन इन्वॉल्व हुआ, ग्लूकागॉन इन्वॉल्व हुआ, जिसके द्वारा यह glycolysis का यह स्टेप धीरे धीरे करके एक्टिवेट हो जा रहा है। तो इसलिए कहा गया हार्मोनल लेवल पर भी कंट्रोल करने की कोशिश की जाती है, और वो भी कैसे, अभी मैंने आपको बताया fructose टू सिक्स बाईफॉस्फेट बना, कैसे बना, पी एफ के टू के द्वारा बना। आपको पता ना पी एफ के टू के द्वारा यह बना, और जब ये बनता है पी एफ के टू के द्वारा P F, fructose six phosphate से पी एफ के टू के द्वारा fructose टू सिक्स बाईफॉस्फेट बन जाता है, और गलत अगर ये बनता है ग्लूकागॉन के प्रभाव में तो ये इसको स्टिमुलेट कर देता है। इस तरीके से यह एंजाइम स्टिमुलेट होता है। ए एम पी भी इसको स्टिमुलेट करने में मदद करता है, जबकि हाई एनर्जी के जो स्टेप्स, स्टेप्स होते हैं वो इसे इनहिबिट करते हैं, जैसे सिट्रेट हो गया, एसिड हो गया, ए टी पी हो गया, ये इसे इनहिबिट करने का काम करते हैं। इस पूरी प्रोसेस में हुआ क्या, अल्टीमेटली glycolysis के स्टेप में आपने क्या देखा, फर्स्ट पोजीशन पर आकर के एक और फास्फेट ग्रुप लगता है जिसके लिए एटीपी की एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है। सारी चीज़ें हमारी जानकारी में है। पीजीआई में कई बार यह क्वेश्चन पूछा गया, इसलिए मैंने इस पर इतना जोर दिया। पी एफ के वन को एलोस्टेरिकली कौन इनहिबिट करता है, हाई एनर्जी के जितने भी स्टेप, स्टेप हो सकते हैं, ATP, citrate, calcium ion, magnesium ion या एसिडिक स्टेट, आप समझ सकते हैं ना, सिट्रिक एसिड हम कहते हैं, तो उससे आप याद कर सकते हैं लो पीएच वाले स्टेप्स। जबकि पी एफ के वन को एलोस्टेरिकली कौन स्टिमुलेट करता है, A M P, low energy state वाले, एडीपी, fructose सिक्स फास्फेट भी इसको स्टिमुलेट करेगा। चूंकि आप समझ सकते हैं सबस्ट्रेट ज़्यादा है तो आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा fructose टू सिक्स बाईफॉस्फेट भी इसको स्टिमुलेट करते हैं, अभी आपने देखा। और आपने देखा कि यहाँ पर fructose टू सिक्स बाईफॉस्फेटेज जो अभी हमने देखा, जो इससे रिलेटेड जो एंजाइम था वो बाईफंक्शनल एंजाइम था, और ये कैसे काम करता है अभी हमने देखा पी एफ के वन और ऐसे ही पी एफ के टू के लेवल पर भी हम लोगों ने देखने की कोशिश किया। तो यह इनडायरेक्टली किस तरीके से स्टिमुलेट करता है वो सारे स्टेप्स हम लोगों ने देखा, किस तरीके से ये स्टिमुलेशन की प्रोसेस होती है fructose टू सिक्स बाईफॉस्फेट के द्वारा। उसमें देखा हम लोगों ने fructose सिक्स फास्फेट, वैसे तो fructose वन सिक्स बाईफॉस्फेट में बदलता है, लेकिन यहाँ पर टू सिक्स बाईफॉस्फेट अगर बन जाएगा तो भी यह इसको स्टिमुलेट करता है। तो यह यह अपने आप में भी इसको स्टिमुलेट करने की कोशिश करता है। हालांकि ऐसा नहीं है कि अगर ये सिर्फ स्टिमुलेट करने के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, थोड़ी देर बाद यह fructose सिक्स फास्फेट में अपने आप में भी बदल जाता है। जितने स्टेप्स आपने देखे वो इस चीज़ को याद रखिएगा। यह पी एफ के टू के द्वारा ये साइड वाइज एक स्टेप चल, चला जाता है और ये वापस थोड़ी देर बाद फिर से अपने ओरिजिनल प्रोडक्ट में आ जाता है, fructose सिक्स फास्फेट के रूप में आ जाता है। तो आप समझ सकते हैं fructose two six biphosphatase enzyme यहाँ पर काम कर देगा, जो यहाँ पर इस लेवल के लिए काम करता है। और इस डायरेक्ट स्टेप में पी एफ के वन का होता है, इस साइड वाले के लिए पी एफ के टू का रोल होता है। ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। हमने यह भी देखा कि ये किस तरीके से स्टिमुलेशन की प्रोसेस चलती है। और ओवरऑल अगर ये बन भी गया तो glycolysis में ये जाता अपने तो डायरेक्टली नहीं, डायरेक्टली नहीं जाएगा, ये हार्मोनल कंट्रोल कर, का एक हिस्सा है और ख़ुद भी ये fructose सिक्स फास्फेट में बदल करके glycolysis का हिस्सा दोबारा से ये बन जाता है। बस इतनी सी बात समझाने के लिए हम लोगों ने इतना सारा मेहनत किया है। अब चलते हैं, बात करते हैं pay off phase of glycolysis. अब तक हम लोगों ने क्या देखा? हम लोगों ने देखा कि एनर्जी दी गई, लगाई गई, अलग-अलग तरीके से इसमें जोड़ी गई। शुरुआती दौर में ही हम लोगों ने बात कर लिया था पे ऑफ फेज। जब एक बार यहाँ पर glycolysis में एनर्जी का इन्वेस्टमेंट हो गया, उसके बाद fructose वन सिक्स बाईफॉस्फेट बन गया, उसके बाद ये ब्रेक होता है और ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट यहाँ पर बनता है। फिर उसके बाद यह एक बार फिर से इनऑर्गेनिक फास्फेट का रोल यहाँ पर देखें, एक एक फास्फेट था, अब ये क्या करता है, दो दो फास्फेट अपने ऊपर लगा लेता है, लेकिन ये एटीपी की मदद से नहीं लगाता है, ये सिंपल अपने ऊपर जोड़ता है और यहाँ पर वन थ्री बाई फास्फोग्लिसरेट बना लेता है। इसके बाद अगले स्टेप में यह आगे बढ़ते हुए धीरे धीरे बढ़ेगा, जिस स्टेप को बहुत ज़्यादा डिटेल में दिखाया नहीं गया है, आप बचपन से जानते रहे इसलिए इसको हम यहाँ पर छोड़ सकते हैं। आप देखें अल्टीमेटली हुआ क्या, यह एनएडी की, की मदद से एनएडीएच में बदलेगा, एनएडीएच प्लस एच प्लस में बदलेगा, जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में जाकर के एनर्जी प्रोड्यूस करने में मदद करेगा। इसके अलावा आप देखें हर एक जो यहाँ पर दो फास्फेट ग्रुप हैं वो दो एटीपी बनाने में मदद करेंगे। अल्टीमेटली हुआ क्या, लास्ट में एटीपी बना, सॉरी एटीपी के अलावा pyruvate बन गए और नेट जो रिजल्ट आप देख रहे हैं ग्लूकोज से दो pyruvate बना, दो वाटर बना, चार एटीपी बने, दो एटीपी कंज्यूम हुए, दो एटीपी का नेट फायदा हुआ और यहाँ पर जो दो एनएडी प्लस का यूटिलाइजेशन हुआ उससे दो एनएडीएच बना, प्लस टू एच प्लस बने, जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन का हिस्सा बनेंगे। तो इस तरीके से ये स्टेप आगे बढ़ेंगे, उसके बारे में हम अनुमान लगा सकते हैं। अब इरिवर्सिबल स्टेप्स के बारे में बात करते हैं। इरिवर्सिबल स्टेप्स तीन जगहों पर देखने को मिलेगा। आप अपने बुक्स में देखेंगे, नोट्स में देखेंगे तो ग्लूकोकाइनेज जो पहला स्टेप था, तीसरा स्टेप फास्फोफ्रक्टोकाइनेज वन वाला वो भी था। तो ग्लूकोकाइनेज हेक्सोकाइनेज जो हमने पहला स्टेप देखा था, इसके अलावा तीसरा स्टेप था फास्फोफ्रक्टोकाइनेज वन, वाला स्टेप यह भी इरिवर्सिबल था। लास्ट वाला स्टेप जो glycolysis का होता है जिसमें pyruvate काइनेज के बारे में हम देखते हैं, वह स्टेप भी क्या होता है, वह स्टेप भी इरिवर्सिबल होता है। तो काइनेज काइनेज जहाँ कहीं भी लगा होगा उसको आप याद कर सकते हैं। काइनेज काइनेज वाले स्टेप जो भी हैं वो इरिवर्सिबल स्टेप हैं और या ऐसे याद कर सकते हैं, एक जगह ग्लूकोज होगा, एक जगह fructose होगा, एक जगह pyruvate होगा। तो काइनेज तो होगा ही, एक जगह ग्लूकोज, एक जगह fructose और एक जगह pyruvate. तो ये पीजीआई में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं glycolysis के इनहिबिटर्स की। यहाँ पर कौन-कौन से इनहिबिटर्स हमें याद रखने हैं उसको एक बार फोकस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इनहिबिटर्स ऑफ glycolysis, ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और इसमें ध्यान देना है हमारे लिए फ्लोराइड, फ्लोराइड इनोलेज को इनहिबिट करता है, इनोलेज को इनहिबिट करता है और इसीलिए ग्लूकोज के एस्टिमेशन में इनोलेज एंजाइम को इनहिबिट करने के लिए फ्लोराइड, सोडियम फ्लोराइड ऐड किया जाता है, क्योंकि हमें पता है लंबे समय तक ट्रेवल करना है, अगर मान लीजिए ट्रांसपोर्टेशन में टाइम लगता है तो glycolysis अगर स्टार्ट हो गया तो ग्लूकोज का जो एस्टिमेशन है वो गलत हो सकता है, इसलिए सोडियम फ्लोराइड ऐड करते हैं ताकि इनोलेज एंजाइम की एक्टिविटी रोकी जा सके। इसके अलावा और कौन-कौन से इनहिबिटर्स हैं, आर्सेनेट होता है, आयोडो एसीटेट होता है जो ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट डिहाइड्रोजनेज को इनहिबिट करता है, याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पर देखें ढाप को भी इनहिबिट करने वाले हैं, तो यहाँ पर ब्रोमो हाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट ये इनहिबिट करता है डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट को, और ऑक्सामेट ये लैक्टेट डिहाइड्रोजनेज को इनहिबिट करता है। तो अभी हमारे लिए, हमारे लेवल पर जो ज़रूरी है वो है फ्लोराइड के नाम को याद रखना, आर्सेनेट के नाम को याद रखना, आयोडो एसीटेट के नाम को याद रखना। तो इनहिबिटर्स कौन-कौन से हैं? फ्लोराइड किसको इनहिबिट करता है? एनोलेज एंजाइम को इनहिबिट करते हैं। इस्तेमाल कहाँ किए जाते हैं? ब्लड ग्लूकोज के एस्टिमेशन के लिए। आयोडोएस्टेट जो सल्फहाइड्रिल रिएजेंट्स के रूप में इसका एग्जांपल दे सकते हैं। इसमें आयोडोएस्टेट करता है क्या? ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट को इनहिबिट करने के लिए काम करता है। इसके अलावा आर्सेनेट, आर्सेनेट कैसे काम करेगा? आर्सेनेट जो होते हैं ये one three bi phospho BPG kinase जिसे हम कहते हैं उसको इनहिबिट करने का काम करता है। यहाँ पर सही स्टेटमेंट यह होगा कि ये वन थ्री बाई फास्फोग्लिसरेट या बिस फास्फोग्लिसरेट वाला जो स्टेप होता है वो यहाँ पर इनहिबिट हो जाता है, बल्कि ये एक बाईपास रास्ता दे देता है। मतलब ये कि जहाँ एनर्जी का प्रोडक्शन होने वाले जो भी स्टेप्स थे वो बाईपास हो जाते हैं आर्सेनेट की वजह से। इसीलिए यहाँ पर एक स्टेटमेंट कहा जाता है कि जो पे ऑफ स्टेप्स हैं वो यहाँ पर प्रभावित होते हैं आर्सेनेट की वजह से, जबकि फ्लोराइड की वजह से क्या होता है, फ्लोराइड की वजह से इनोलेज एंजाइम इनहिबिट होता है, जिसके कारण glycolysis आगे स्टेप में नहीं बढ़ पाती है, जिसके कारण ग्लूकोज ग्लाइको की glycolysis नहीं होगी तो ब्लड ग्लूकोज के एस्टिमेशन में हमें दिक्कत नहीं आएगा। इसलिए फ्लोराइड का यह एक अच्छा यूजफुल रोल हम देखते हैं इनोलेज एंजाइम को इनहिबिट करके। जबकि आर्सेनेट क्या करता है, आर्सेनेट अगर आप देखेंगे बुक्स में लिखा हुआ मिलेगा, आर्सेनेट करता क्या है, जो पे ऑफ स्टेप्स होते हैं उनको बाईपास कर देता है, पैरेलल एक नया रास्ता तैयार कर देता है। पैरेलल नया रास्ता तैयार करने की वजह से एटीपी का जनरेशन नहीं होगा और पैरेलल रास्ता जो तैयार हुआ उसकी वजह से glycolysis चलती रहेगी। तो यह एक पैरेलल रास्ते की वजह से हो पाया है।
जिसमें एनर्जी प्रोड्यूस नहीं होता आर्सेनिक आर्सेनेट की वजह से। एनर्जेटिक्स glycolysis का क्या है, इसमें दो तरीके के शटल के बारे में अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने glycolysis के भविष्य के बारे में बात किया, तो यहाँ पर glycerol फॉस्फेट शटल कहाँ पर काम करेगा उसको देखते हैं। मैंने अभी आपको बताया glycolysis की प्रोसेस जब चलती रहती है तो इसमें ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट तक के स्टेप तक हम पहुंच चुके हैं। मैंने आपको बताया आगे चल करके बढ़ता रहेगा बढ़ता रहेगा और ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट क्या करता है, यह वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट और आगे बढ़ते हुए यह pyruvate तक बढ़ेगा। सारे के सारे स्टेप्स यहाँ नहीं दर्शाए गए हैं, लेकिन आपको जानना है कि इस पूरे स्टेप्स में बीच में क्या होता है, एन ए डी प्लस प्रोड्यूस होता है और एन ए डी प्लस से एन ए डी पी एच प्रोड्यूस होता है। यह साइटोसॉल में है और इसका कोई रोल नहीं है अगर ये केवल साइटोसॉल में पड़ा रहे, क्योंकि इसको जाना चाहिए। ये जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में जाएगा, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में जाएगा, तभी एनर्जी प्रोड्यूस कर पाएगा। और इसको अंदर ले जाने के लिए, समझिए ये माइटोकॉन्ड्रिया के भीतर ले जाने के लिए कुछ शटल काम करते हैं, जिसमें glycerol थ्री फास्फेट शटल होता है। वो करता क्या है, वो ग्लिसरल, ग्लिस, glycerol थ्री फास्फेट जो शटल होता है वो इस एन ए डी एच को उठाता है और अपने से इसको जोड़ेगा। किसके कैसे जुड़ेगा वो चीज़ आप देखें। इसमें होता क्या है, धाप डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट बदल जाएगा एन ए डी एच का इस्तेमाल करके ग्लिसरल, glycerol थ्री फास्फेट में बदल जाएगा और यह इस इसे क्या करता है, एन ए डी एच को इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में क्रॉस करने में मदद करता है और इस पूरी प्रक्रिया में जो हाइड्रोजन है ये अब अंदर की ओर चला जाता है। हाइड्रोजन जो यहाँ पर था एन ए डी एच के द्वारा जुड़ा हुआ जो हाइड्रोजन होता है वो इनर माइटोकॉन्ड्रिया के भीतर जाता है, लेकिन इसे एक्सेप्ट करने वाला अब अंदर की ओर एन ए डी एच नहीं होता है, अंदर की ओर एक्सेप्ट करने के लिए एफ ए डी रुका हुआ होता है। तो glycerol थ्री फास्फेट शटल में होगा क्या कि जो H यहाँ पर है ना, उसको एक्सेप्ट करने के लिए अंदर जो H को एक्सेप्ट करने वाला होगा वो एफ ए डी होगा, जो कन्वर्ट हो जाता है एफ ए डी एच टू में, और इस वजह से एनर्जी का प्रोडक्शन अब कम हो जाएगा। तो जो पहले 2.5 एटीपी तक प्रोड्यूस हो सकता था वो अब 1.5 एटीपी तक ही प्रोड्यूस हो पाएगा। इस तरीके का आप एनर्जी के लेवल पर जो चेंजेस होते हैं उसको समझ सकते हैं कि ये कंप्लीट एनर्जेटिक्स को अगर आप समझ रहे हैं और उसमें देख रहे हैं एन ए डी एच को अंदर अगर ट्रांसफर कराना है glycerol फॉस्फेट शटल के द्वारा, तो अंदर एक्सेप्ट करने वाला एफ ए डी होगा जो 1.5 एटीपी ही प्रोड्यूस करने में मदद करेगा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम या चेन में। इससे अलग एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही ईमानदारी भरा हुआ शटल और भी होता है जिसका आप यहाँ पर नाम देख सकते हैं, एस्पार्टेट मैलेट शटल। ये क्या करता है, जो एन ए डी एच प्रोड्यूस हुए हैं उसको एक्सेप्ट करने के लिए कैसे क्या करेगा, इसके H को एक्सेप्ट करते हुए हाइड्रोजनेशन के प्रोसेस में जब इसे एक्सेप्ट करेगा तो ऑक्सैलो स्टेट के द्वारा एक्सेप्ट किया जाएगा और यह खुद बदल जाता है मैलेट में। अब यह जब मैलेट में बदल गया ऑक्सैलो स्टेट, तो ये फिर शटल के द्वारा अंदर घुस गया और मैलेट अंदर अब जाएगा और यह एक बार फिर से क्या करता है, एन ए डी प्लस को ही कोशिश करता है कि एन ए डी प्लस को ही एन ए डी एच।
में बदला जाए और अपने आप को वापस आ जाता है ऑक्सैलो एसिटेट में। यह ऑक्सैलो एसिटेट अब एक बार फिर से बाहर निकलने के लिए एस्पार्टेट में बदलता है और इसको बाहर की ओर निकलते समय आप यहाँ पर देखिए ये एस्पार्टेट में बदलता है। फिर ट्रांसएमिनेशन की प्रोसेस के द्वारा यह एस्पार्टेट क्या होता है, ऑक्सैलो एसिटेट में बदल जाता है। तो इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में घुसते समय किस शटल ने मदद किया उसके आधार पर तय होगा एनर्जेटिक्स फाइनली क्या मिलेगी। अगर एस्पार्टेट मैलेट शटल अगर काम करता है, आप देख सकते हैं अगर एस्पार्टेट मैलेट शटल काम करेगा तो कंप्लीट जो 2.5 एटीपी मिलनी चाहिए वो प्रॉपर मिलेगी और एनर्जेटिक्स जो हम सोचते हैं कंप्लीट एनर्जेटिक्स वो हमें यहाँ पर बेनिफिट देगा। तो इस तरीके से दो अलग-अलग शटल को लेकर के भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। मैलेट एस्पार्टेट शटल अगर काम कर रहा है तो क्या होगा, कितना एनर्जेटिक्स होगा, अगर ग्लिसरोफॉस्फेट शटल काम करेगा तो कितना एनर्जी प्रोड्यूस होगा, इन सारी चीज़ों को लेकर के आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक और होता है आरएल साइकिल, उसको लेकर के भी क्वेश्चन पूछा जाता है। रोपापोर्ट ल्यूबरिंग साइकिल क्या होती है? एक्चुअल में इसे साइकिल की बजाय शंट कहना ज़्यादा सही होगा। अभी आपने पहले देखा कि ग्लिसरल्डिहाइड 3 फास्फेट के बाद दो फास्फेट ग्रुप लगाए जाते हैं और इसमें क्या होता है, इनऑर्गेनिक फास्फेट का रोल होता है, इनऑर्गेनिक फास्फेट का रोल होता है। और इस पूरी प्रोसेस में हम लोगों ने देखा कि ये वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट में जब बदलता है उसके बाद पहली बार यह एटीपी का प्रोडक्शन करता है। नॉर्मल रास्ते से अगर ये आगे बढ़ेगा तो एक बार एटीपी का प्रोडक्शन करेगा, क्योंकि यहाँ पर दो दो फास्फेट ग्रुप हैं, एक एटीपी का प्रोडक्शन करने के बाद एक और जो बच जाएगा वो अगले लेवल पर, एक जो और फास्फेट है तो वो अगले लेवल पर एटीपी का प्रोडक्शन करने में मदद करेगा। ये स्टेप धीरे-धीरे करके आगे बढ़ता है। आप पूरी पूरी जो glycolysis की स्टेप्स हैं उस पर फोकस करेंगे तो इस तरीके से आगे बढ़ता है। ये आप समझ रहे हैं ना, ये क्या हुआ, ये जो पे ऑफ का पहला स्टेप था, पता है ना, पे ऑफ का ये पहला स्टेप था जिसमें ग्लिसरल्डिहाइड 3 फास्फेट से इनऑर्गेनिक फास्फेट को जोड़ा गया और उसके कारण दो फास्फेट ग्रुप आ गए फर्स्ट और थर्ड पोजीशन पर। उसके बाद अगले स्टेप में एक एटीपी निकाली जाती है, एक एटीपी निकाली जाती है और इस तरीके से एक स्टेप में आपने देखा। और ये टू टाइम्स मॉलिक्यूल होते हैं ना, टू टाइम्स मॉलिक्यूल होते हैं, इस तरीके से दो एटीपी निकलती है, आप समझ सकते हैं। और अल्टीमेटली क्या हुआ, इस स्टेप के बाद वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट के बाद थ्री फास्फोग्लिसरेट होता है, फिर जो थ्री जो फास्फोग्लिसरेट है या फास्फेट भी एटीपी के रूप में आगे निकाला जाता है। ओवरऑल क्या हुआ, यहाँ पर इस स्टेप पर हम क्या देख रहे हैं, टू मॉलिक्यूल सारे पार्टिसिपेट करते हैं, आपको जानकारी में होगा, तो यहाँ पर टू एटीपी बनता है। बाकी आगे ये जो थ्री फास्फोग्लिसरेट के भी ऐसे टू मॉलिक्यूल होंगे तो टू एटीपी और भी आगे मिलेगा, ठीक बात है। लेकिन अगर यह स्टेप बाईपास हो जाए, जो कि होता है आरबीसी में टेन परसेंट मामलों में यह बाईपास किया जाता है, और इस दौरान बनता क्या है, इस दौरान टू थ्री बाईफास्फोग्लिसरेट बनता है। ये एक शंट पाथवे है। यह है क्या, यह एक तरीके का शंट पाथवे है जिसमें एक अल्टरनेटिव रास्ता बना दिया जाता है, शंट बना दिया जाता है, जिसमें आप देखें टू थ्री बाई फास्फोग्लिसरेट बनता है और यह आगे की ओर चला जाता है बिना एटीपी प्रोड्यूस किए थ्री फास्फोग्लिसरेट तक पहुंच गया, आप देख सकते हैं। और इस पूरी प्रक्रिया में हुआ क्या, यह खुद तो यहाँ पर आकर के कनेक्ट हो जाएगा फिर से glycolysis से ऐसे चलते हुए, लेकिन ये जो बीच के स्टेप में, जो नेचुरल स्टेप में जो एटीपी प्रोड्यूस हो रही थी वो नहीं प्रोड्यूस हुई। और इसने क्या किया, इसने साइड वाइज आप देखें तो अपने भीतर जो एटीपी जुड़ा हुआ था उसको, सॉरी जो फास्फेट जो जुड़ा हुआ था उसको, जो एटीपी प्रोड्यूस कर सकता था उसको इसने बाईपास कर दिया। देखें आप यहाँ पर क्या कर दिया, उसने बाईपास कर दिया, हटा दिया, बिना एटीपी के प्रोडक्शन के ही इसने उसको रिलीज कर दिया। तो हुआ क्या, एटीपी का प्रोडक्शन नहीं हो पाया, यानी कम से कम दो एटीपी का नुकसान यहाँ पर होगा। जो दो एटीपी नॉर्मल रास्ते से प्रोड्यूस हो रहे थे वो दो एटीपी यहाँ पर नहीं प्रोड्यूस होंगे क्योंकि वो इनऑर्गेनिक फास्फेट के रूप में रिलीज हो जाएंगे। अल्टीमेटली हुआ क्या, अगर इस पूरे प्रोसेस को देखें तो हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि टोटल दो एटीपी का इन्वेस्टमेंट होता है glycolysis में। जब ये नॉर्मल तरीके से चलता है तो फोर एटीपी प्रोड्यूस होती है, आप जानते हैं ना टोटल फोर एटीपी प्रोड्यूस होती है। इसी वजह से हम नेट गेन कितने का कहते हैं, हम नेट गेन में कह देते हैं कि हमारे पास दो एटीपी का नेट गेन होता है, प्लस जो, जो एटीपी का गेन होता है, चूंकि इसमें से आप इसको घटा देते हैं तो हमारे पास कितना बचता है, टू एटीपी बचता है। लेकिन क्या होगा जब ये इस तरीके का शंट चलेगा, आरएल शंट जब चलेगा तो क्या होगा, आरएल शंट जब चलता है तो होता क्या है, दो एटीपी का हमने इन्वेस्टमेंट किया और यह साइड वाइज रास्ते में कोई एटीपी प्रोड्यूस नहीं हुआ। आगे चल करके, जो आगे की ओर चल करके जब ये इस स्टेप पर जा करके जब ये glycolysis से फिर से जुड़ेगा तब दो एटीपी प्रोड्यूस होते हैं आरएल शंट में। तो आपने शुरू में दो एटीपी लगाया, लास्ट में आपको दो एटीपी मिला, यानी कोई नेट गेन आरएल शंट के द्वारा नहीं मिलता है, लेकिन इसका फायदा होता है। क्यों इसको कराया गया, जिसे हम टू थ्री बीपीजी शंट भी कहते हैं, यह आरबीसी के भीतर होता है और यह मदद करता है ऑक्सीजन के डिलीवरी कराने में। तो 90% तो नॉर्मल glycolysis के द्वारा आरबीसी अपनी एनर्जी का प्रोडक्शन करता है, लेकिन 10% मामलों में वो आरएल शंट का मदद लेता है और उस शंट के द्वारा glycolysis करता है। इसमें एटीपी का कोई नेट फॉर्मेशन नहीं होगा, लेकिन फिर भी एक सिग्निफिकेंस है। यहाँ पर जो टू थ्री बीपीजी का प्रोडक्शन बीच के स्टेप में हुआ वह ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व को, ये क्या करता है, ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व को राइट साइड में शिफ्ट करने में मदद कर देता है। तो इसलिए इसका एक इंपॉर्टेंस है। और हम क्या देखते हैं, टू थ्री बीपीजी जो बीच में प्रोड्यूस होता है वह ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व को राइट साइड में, यानी ऑक्सीजन के अनलोडिंग में मदद करता है। तो इस तरीके से टू थ्री बीपीजी का आरबीसी में रोल क्या है, इस पर कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, हमें पता चल गया है। और यह क्या करता है, आप देखें पी फिफ्टी की वैल्यू को बढ़ाता है, ऐसे भी करके क्वेश्चन पूछा गया। पी फिफ्टी जो हम रेस्पिरेटरी फिजियोलॉजी में पढ़ते हैं ना, पी फिफ्टी की वैल्यू कौन-कौन बढ़ाते हैं, वो क्या करते हैं, राइट साइड में ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व को शिफ्ट करते हैं। और इस काम में और कौन-कौन पार्टिसिपेट करते हैं, टेम्परेचर का बढ़ना, कार्बन डाइऑक्साइड के कंसंट्रेशन का बढ़ना, या टू थ्री बी पी जी के बढ़ने के लेवल को भी हम कहते हैं, या पीएच के घटने के लेवल को भी कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारी जानकारी में हैं। ये है क्या, राइट साइड में शिफ्टिंग। इसके बाद दो स्पेशल टर्म्स जो glycolysis से जुड़े हुए हैं, जैसे ऑल इंडिया में पूछा गया पॉस्चर इफेक्ट क्या होता है, तो inhibition of anaerobic glycolysis by increase supply of oxygen, ये क्या कहलाता है, पॉस्चर इफेक्ट कहलाता है। Pasteur effect, inhibition of anaerobic glycolysis by increase supply of oxygen, वो क्या कहलाता है, पॉस्चर इफेक्ट। और वारबर्ग इफेक्ट क्या होता है, वारबर्ग इफेक्ट भी ऑल इंडिया में पूछा गया है। और इसके लिए उल्टी बात कही जाती है कि चाहे आप ऑक्सीजन की सप्लाई बढ़ाए ही क्यों ना दें, लेकिन एनएरोबिक glycolysis कैंसर सेल्स में प्रमोट की जाती है। Even in presence of oxygen, anaerobic glycolysis is promoted in cancer cells, यह स्टेटमेंट दिया जाता है।